हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? आज क्लास ट्वेल्थ की political science का बच्चों चैप्टर नंबर थ्री, जिसका नाम है बच्चों समकालीन दक्षिण एशिया। इसके जितने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो को अंत तक बने रहे। पहला इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन बच्चों, दक्षिण एशिया के देश कौन कौन से है? दक्षिण एशिया में जितने सारे जो देश शामिल है बच्चों, इसको क्या करना है, इस क्वेश्चन में बताना है। तो दक्षिण एशिया के देश को याद करने के लिए एक ट्रिक है बच्चों, अपनी एमबीबीएस। ट्रिक क्या बच्चों? अपनी एमबीबीएस। अ से हो गया बच्चों अफगानिस्तान, अ से क्या हो गया अफगानिस्तान। अपनी पी से हो गया बच्चों पाकिस्तान। अपनी एमबीबीएस याद करना ट्रिक है। ए से हो गया अफगानिस्तान, पी से हो गया पाकिस्तान और अपनी एन से हो गया बच्चों नेपाल। एन से क्या हो गया नेपाल, और अपनी में आई आता है तो आई से हो गया इंडिया। अपनी में चार देश हो गया बच्चों, अपनी से चार देश का नाम याद करना है। ए से अफगानिस्तान हो गया, पी से पाकिस्तान, एन से हो गया नेपाल और आई से हो गया बच्चों भारत। और उसके बाद एम एम से याद करना है। एम एम से हो गया बच्चों म्यांमार और मालदीव पे। एम से हो गया म्यांमार और एम से हो गया मालदीव। अपनी M M B B S, B B कहाँ हो गया बच्चों? तो बी से आपको ध्यान रखना बांग्लादेश और बी से आपको ध्यान रखना बच्चों भूटान। अपनी से बताए थे, ए से बताए थे बच्चों अफगानिस्तान, पी से बताए थे पाकिस्तान और एन से बताए थे बच्चों नेपाल, आई से बताए थे, बताए थे इंडिया। उसके बाद एम एम से बताए थे बच्चों म्यांमार और एम से बताए थे मालदीव पे। बी से बताए थे बच्चों बांग्लादेश, बी से बताए थे भूटान। और एम बी बी एस में आ गया बच्चों एस से श्रीलंका, आपको ध्यान रखना। तो इसका ट्रिक याद रखना, दक्षिण एशिया के देश का ट्रिक है बच्चों। एशिया का दो जो देश है बच्चों उसको याद करने का जो ट्रिक है अपनी एम बी बी एस। अ से हो गया अफगानिस्तान, पी से हो गया बच्चों पाकिस्तान, पी से हो गया पाकिस्तान, एन से हो गया नेपाल, आई से हो गया इंडिया और एम से हो गया म्यांमार और एम से हो गया बच्चों मालदीव, एम एम बी बी से हो गया, बी से हो गया बच्चों बांग्लादेश, बी से हो गया भूटान, ए से हो गया श्रीलंका। अगर बच्चों एशिया देश को याद करने में अगर ट्रिक हेल्प किया हो तो कमेंट में बच्चों जरूर लिखें कि ट्रिक अच्छा लगा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, दक्षिण एशिया के देश में किस प्रकार के राजनीतिक प्रणाली। दक्षिण एशिया के बच्चों जितने सारे जो देश है उस देश के राजनीतिक प्रणाली के बारे में इस क्वेश्चन में बताना है। तो ध्यान रखना भारत और श्रीलंका में लोकतंत्र। ध्यान रखना बच्चों भारत और श्रीलंका में किस तरीके का है लोकतंत्र है। भारत जो आज़ाद हुआ बच्चों 1947 में, जबकि श्रीलंका जो आज़ाद हुआ 1948 में।
नेपाल में कैसा बच्चों? राजतंत्र भी से लोकतंत्र दोनों है। नेपाल में कैसा बच्चों? राजतंत्र से लोकतंत्र। नेपाल में आपको याद रखना है, पहले राजतंत्र था, अभी क्या है? लोकतंत्र है। और भारत और श्रीलंका में शुरुआत से ही बच्चों क्या रहा? तो आपको ध्यान रखना लोकतंत्र रहा। अभी पढ़ते बच्चों पाकिस्तान। पाकिस्तान और बांग्लादेश में क्या था बच्चों? सैनिक शासन, उसके बाद क्या है? लोकतांत्रिक शासन रहा। ध्यान रखा बच्चों, जो पाकिस्तान है पहले के समय में बच्चों जो भारत का बंटवारा हुआ था उस समय पाकिस्तान में दो पाकिस्तान बना था, पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान। पश्चिमी पाकिस्तान का नाम बच्चों पाकिस्तान है और पूर्वी पाकिस्तान 1978, 1971 में पूर्वी जो पाकिस्तान था और 1971 में नाम बदलकर क्या बना गया बच्चों? बांग्लादेश बनाया गया। ध्यान रखना बच्चों, पाकिस्तान और बांग्लादेश में सैनिक शासन तथा लोकतांत्रिक है। तो अब तीन के बारे में पढ़ लिए, भारत और श्रीलंका में क्या बच्चों लोकतंत्र है, नेपाल में क्या है राजतंत्र से लेकर लोकतंत्र है, और पाकिस्तान और बांग्लादेश में सैनिक शासन से क्या है लोकतांत्रिक शासन है। अब पढ़ते बच्चों भूटान में। भूटान में आपको ध्यान रखना राजतंत्र था। भूटान में क्या था? राजतंत्र था, परंतु अब वहां बहुदलीय लोकतंत्र के एक स्थापना के लिए कदम उठाया जा रहा है। ध्यान रखना बच्चों, भूटान में कैसा था? राजतंत्र था, लेकिन वहां एक बहुदलीय लोकतंत्र की स्थापना के लिए क्या हुआ? कदम उठाए जा रहे हैं। मालदीव में 1968 तक सल्तनत था। ध्यान रखना बच्चों, मालदीव जो था, मालदीव में 1968 तक क्या था? सल्तनत था, लेकिन वहां गणतंत्र की स्थापना की गई है। अब वहां पे किस तरीके का स्थापना की बच्चों? गणतंत्र की स्थापना की गई और आध्यात्मिक प्रणाली को अपनाया गया। मालदीव में बच्चों 1968 तक क्या था? सल्तनत था, लेकिन वहां पे क्या हो गया? गणतंत्र की स्थापना की गई और आध्यात्मिक प्रणाली को अपनाया गया। नेक्स्ट बच्चों गिवन है दक्षिण एशिया के देशों की मुख्य समस्या के बारे में इस क्वेश्चन में बताना कि दक्षिण एशिया के जितने सारे जो देश है उस देश में जो समस्या, उस समस्या के बारे में क्या करना है इस क्वेश्चन में बताना है। तो पहला पॉइंट ध्यान रखना, जो दक्षिण एशिया के जो देश के बीच क्या सीमा विवाद है। दक्षिण एशिया के जो देश है, जैसे हो गया बच्चों एग्जाम्पल बता रहा भारत चीन हो गया, भारत पाकिस्तान हो गया, क्या इन सब चीज़ों में जितने सारे जो दक्षिण एशिया के जो देश है उसमें क्या सीमा विवाद है। दूसरा आपको ध्यान रखना, दक्षिण एशिया के देश के बीच क्या नदी जल विवाद है। जैसे भारत और पाकिस्तान में बच्चों सिंधु नदी जल को लेकर क्या हुआ था, विवाद हुआ था 1960 में। आपको ध्यान रखना बच्चों, भारत और पाकिस्तान को लेकर सिंधु नदी जल को लेकर भारत और पाकिस्तान में विवाद हुआ था और विवाद में सिंधु जल समझौता हुआ था, जिसमें भारत के तरफ से गए थे आपको ध्यान रखना जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान से आए थे बच्चों अयूब खान। 1960 में हुआ था। ध्यान रखना सिंधु नदी जल समझौता कब हुआ था, वह हुआ था 1960 में, जो जिसमें भारत से गए थे भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और उधर से जो आए थे पाकिस्तान के तरफ से आए थे अयूब खान आए थे। दक्षिण एशिया के देशों में कुछ जातीय संघर्ष भी देखने को मिला, जैसे बच्चों श्रीलंका में। श्रीलंका में क्या बच्चों तमिल और वहाँ जो सिंगली भाषा जो बोलने वाले हैं उन दोनों में क्या है, विवाद है। अब हम लोग पढ़ेंगे बच्चों पाकिस्तान के बारे में। क्या पढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, जितने सारे जो देश है बारी बारी से सभी देश के बारे में पढ़ेंगे। पहला जो देश पढ़ेंगे बच्चों पाकिस्तान।
तो पाकिस्तान में पहला पॉइंट आपको ध्यान रखना, पहले जो पाकिस्तान था भारत का भाग था। ध्यान रखना बच्चों 1947 से पहले जो पाकिस्तान था वो भारत का क्या था, भाग था। लेकिन 1947 में भारत की आज़ादी के समय देश का बंटवारा होगा। ध्यान रखना बच्चों, देश का जो बंटवारा हुआ है वह किसके बेसिस पे हुआ, इसका आंसर क्या करना आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि भारत और पाकिस्तान का जो विभाजन हुआ किसके बेसिस पे हुआ है। उसके बाद बच्चों देश क्या हो गया, दो टुकड़ों में बट गया। जो भारत है बच्चों दो टुकड़ों में टूट गया, एक का नाम पड़ा भारत, दूसरे का नाम पड़ा बच्चों पाकिस्तान। पाकिस्तान भी बच्चों दो बनाया गया। ध्यान रखा बच्चों, पाकिस्तान भी दो बनाया गया, एक का नाम रखा गया पश्चिमी पाकिस्तान, दूसरे का नाम रखा गया बच्चों पूर्वी पाकिस्तान। पश्चिमी पाकिस्तान वर्तमान समय में बच्चों पाकिस्तान है, पूर्वी पाकिस्तान 1971 में क्या हो गया बन गया, पूर्वी पाकिस्तान बच्चों 1971 में बांग्लादेश के नाम से घोषित हुआ। आगे लिखा हुआ, भारत में आजाद, भारत में तो आज़ादी के बाद सफलतापूर्वक क्या रहा, लोकतंत्र कायम हो गया। लेकिन पाकिस्तान में बच्चों सैनिक शासन और लोकतंत्र दोनों प्रकार का शासन वहां पे रहा। बोलना चाह रहा बच्चों, जब आज़ाद के बाद भारत में तो उसी समय जब आज़ाद हुआ उसी समय से भारत में क्या रहा, लोकतंत्र रहा, लेकिन पाकिस्तान में कभी सैनिक शासन कभी लोकतंत्र वहां पे रहा। नेक्स्ट पॉइंट ध्यान रखो, जब पाकिस्तान की राजनीतिक व्यवस्था में सेना का है बहुत ज़्यादा प्रभावशाली। बोलना चाह रहा बच्चों, पाकिस्तान के राजनीतिक जो व्यवस्था है उस व्यवस्था में सेना क्या है, बहुत ज़्यादा प्रभावशाली है। यही कारण है कि यहाँ बार बार क्या होते हैं सैनिक, बोलना चाह रहा बच्चों, यही कारण है कि यहाँ बार बार सैन्य शासन लोकतंत्र को कुचलते रहा। यही कारण है बच्चों, क्योंकि वहां पे सैन्य जो होता है, सैन्य जो शासन होता है लोकतंत्र को क्या कर देता है, कुचल देता है। ऐसे ही बांग्लादेश में हुआ। ध्यान रखना जो जिस तरीके से पाकिस्तान में हुआ उसी तरीके से बांग्लादेश में हुआ। नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों, सर्वप्रथम देश की जो बागडोर किसने संभाला, तो ध्यान रखना जनरल, जनरल अयूब खान ने ली थी। जो सर्वप्रथम बच्चों देश की जो बागडोर थी वो जनरल अयूब खान ने क्या थी, संभाली थी। उसके बाद फिर जनरल याह्या खान, जनरल का मतलब सैनिक शासन, ध्यान रखना बच्चों, तत्पश्चात जनरल जिया उल हक और 1999 में जनरल परवेज मुशर्रफ जनता के द्वारा निर्वाचित सरकार को हटाकर सैनिक शासन की स्थापना की। शुरुआती दौर में बच्चों जो बागडोर जो संभाला था उनका नाम है अयूब खान। अयूब के बाद आपको ध्यान रखना जनरल याह्या खान, जनरल याह्या खान के बाद जियाउल हक और 1999 में परवेज मुशर्रफ ने जनता द्वारा निर्वाचित सरकार को हटाकर सैनिक शासन की स्थापना की। तो एमसीक्यू के फॉर्म में आएगा बच्चों, 1999 में किसने क्या किया था, निर्वाचित सरकार को हटाकर सैनिक शासन की स्थापना की थी, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों परवेज मुशर्रफ। उसके बाद कुछ समय के लिए अवश्य जुल्फिकार अली भुट्टो और बेनजीर भुट्टो के द्वारा नवाज शरीफ के नेतृत्व में पाकिस्तान में लोकतांत्रिक सरकार कायम रही थी। ध्यान रखना बच्चों, कुछ समय ही किसके नेतृत्व में, तो आपको ध्यान रखना जुल्फिकार अली भुट्टो और दूसरे का नाम आपको ध्यान रखना बेनजीर भुट्टो तथा नवाज शरीफ के नेतृत्व में पाकिस्तान में कुछ समय तक क्या रहा था बच्चों, लोकतांत्रिक सरकार वहां पे कायम रही।
उसके बाद जून 2013 में नवाज जो शरीफ है उनके नेतृत्व में पाकिस्तान में लोकतांत्रिक सरकार की स्थापना की। ध्यान रखना बच्चों, आपको ईयर को याद रखना है, जून 2013 में नवाज शरीफ के नेतृत्व में पाकिस्तान में किसकी स्थापना हुई? लोकतांत्रिक सरकार की स्थापना हुई। लेकिन 2017 में बच्चों आपको ध्यान रखना है, उनकी वित्तीय भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार के मामले में ध्यान रखना बच्चों, लेकिन 2017 में वित्तीय भ्रष्टाचार के मामले में पाकिस्तान के जो सर्वोच्च न्यायालय द्वारा उनको क्या किया, दोषी ठहराया गया तथा उनको पद से हटाते हुए 10 साल की सजा का क्या कर दिया, आदेश दिया। जो बच्चों नवाज शरीफ था उनको क्या मिला, 2017 में वित्तीय भ्रष्टाचार के मामले में जो पाकिस्तान के जो सर्वोच्च न्यायालय द्वारा उसको क्या किया, दोषी ठहराया गया और उसको पद से हटाते हुए 10 साल की सजा सुनाई। जुलाई 2018 में पाकिस्तान में हुए आम चुनाव में इमरान खान के नेतृत्व में बच्चों लोकतांत्रिक सरकार की गठन हुआ। ध्यान रखना, जुलाई 2018 में पाकिस्तान में जो बच्चों आम चुनाव हुआ, उस आम चुनाव में बच्चों इमरान खान के द्वारा लोकतांत्रिक सरकार की क्या हुआ, स्थापना हुआ। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना, 11 अप्रैल 2022 को, ध्यान रखना बच्चों 11 अप्रैल 2022 को शहबाज शरीफ ने, ध्यान रखना बच्चों 11 अप्रैल 2022 को शहबाज शरीफ ने ट्वेंटी थ्रीवें प्रधानमंत्री के रूप में कार्यभार संभाला है। लास्ट जो बच्चों जो प्रधानमंत्री है 11 अप्रैल 2022 को, उनका नाम आपको ध्यान रखना, शहबाज शरीफ ने तेईसवें प्रधानमंत्री के रूप में पाकिस्तान का क्या हुआ, बागडोर संभाला। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, पाकिस्तान में लोकतंत्र स्थापना न होने के कारण को बताना कि पाकिस्तान में बच्चों लोकतंत्र कायम क्यों नहीं रहता, उसके पीछे का जितने सारे कारण है सभी कारण को इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि पाकिस्तान में बच्चों बार बार क्या होता है, सैनिक शासन, उसका लोकतंत्र कुछ समय के लिए रहता है, तो ऐसा क्यों होता है, इस क्वेश्चन में क्या करना है, बताना है। पहला पॉइंट आपको ध्यान रखना चाहिए, वहां पे दबदबा, किसका दबदबा है, तो ध्यान समझना, पाकिस्तान में जो धर्मगुरु सेना हो गया, जमींदार हो गया, अपने समाज में वर्चस्व काम करने में क्या प्रसिद्ध है। जो पाकिस्तान में पाकिस्तान में बच्चों जो धर्म गुरु है वह क्या करते हैं, समाज में बोलते हैं कि इनको वोट देना है, उनको वोट देना है, तो जनता उन्हीं को वोट देती है क्योंकि उनका वहाँ पे समाज में वर्चस्व है। तो आपको ध्यान रखना कि पाकिस्तान में जो धर्म गुरु तथा जो जमींदार है अपने समाज में वर्चस्व को काम करने में प्रसिद्ध है, जिसके इशारे पे क्या होता है, मतदान इंसान क्या करता है, देता। बोलना चाह रहा बच्चों, पाकिस्तान में जो धर्म गुरु है, जो जमींदार है, वह जनता को इशारा करता है, जनता को बताता है कि इसको आपको वोट देना क्योंकि उनको समाज में वर्चस्व है। जिनको वह लोग वोट बोलते हैं देने के लिए, जनता उन्हीं को वोट देती है, जिसके कारण से वहाँ पे लोकतांत्रिक सरकार की स्थापना नहीं हो पाती है, क्योंकि जनता की वहाँ बात नहीं चलती है। वहाँ पे जो बात चलती है बच्चों, धर्म गुरु हो गया और जमींदार, इन्हीं के कारण से वहाँ पे लोकतांत्रिक सरकार की स्थापना नहीं हो पाती है। दूसरा पॉइंट ध्यान रखना, भारत पाक विवाद। भारत पाक का मतलब यहाँ पे ध्यान रखना बच्चों पाकिस्तान। भारत पाक विवाद जिसको बोलते हैं बच्चों कश्मीर विवाद। इसमें बोलना चाह रहा है इस विवाद को लेकर पाक का मतलब पाकिस्तान सेना वहां की लोकतांत्रिक दल को क्या मानते हैं, डरपोक मानते हैं। क्या मानते हैं बच्चों, लोकतांत्रिक जो दल है उसको डरपोक मानते हैं और कहते हैं कि हमारे सेना समूह के पाक के लिए क्या सही है। बोलना चाह रहा बच्चों जो सैनिक शासन के जो नेता है वह बोलते हैं कि लोकतांत्रिक जो दल है वह क्या है, डरपोक है, सैनिक शासन ही क्या है पाकिस्तान के लिए सही है। और ये भी बात बोलते हैं कि जो सैनिक शासन रहेगा तो जो जम्मू कश्मीर वाला जो पार्ट है वह पाकिस्तान में हम लोग क्या कर देंगे, मिला देंगे। और लोकतांत्रिक जो सरकार है उनका जो सैनिक है वह क्या है, बहुत ज़्यादा डरपोक है, वह कश्मीर को पाकिस्तान में नहीं मिला पाएगा। इसीलिए आप क्या करो, सैनिक शासन को बढ़ावा दो ताकि जो जम्मू कश्मीर वाला जो पार्ट है वह क्या करे, पाकिस्तान में मिल जाए। तीसरा आपको ध्यान रखना बच्चों अंतर्राष्ट्रीय समर्थन। तीसरा आपको ध्यान रखना बच्चों अंतर्राष्ट्रीय समर्थन। लोकतंत्र के मामले में पाक को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे ज़्यादा समर्थन नहीं मिलता। बोलना चाह रहा बच्चों अंतर्राष्ट्रीय समर्थन पे लोकतंत्र के मामले में पाकिस्तान को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे क्या मिलता है, समर्थन नहीं मिलता। समर्थन का मतलब होता है सपोर्ट नहीं मिलता। जो इंटरनेशनल जो लेवल है बच्चों उस लेवल पे क्या होता है, जो पाकिस्तान को और लोकतांत्रिक के लिए क्या करता है, समर्थन नहीं मिलता। समर्थन का मतलब वह सपोर्ट नहीं मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना, पश्चिमी देश तथा अमेरिका। जो पश्चिमी देश हो गया बच्चों, जो अमेरिका हो गया, इन देशों को आतंकवाद से बहुत ज़्यादा डर लगता है कहीं पाकिस्तान क्या करे, हमला ना करे। बोलना चाह रहे बच्चों जो पश्चिमी देश हो गया तथा जो अमेरिका हो गया, इन देशों को आतंकवाद से डर लगता है कहीं पाकिस्तान के पास परमाणु हथियार अगर आतंकवाद के हाथ न लग जाए। इन देशों ने अपनी अपनी स्वार्थ के लिए पाकिस्तान में सैनिक शासन प्रणाली को क्या करते हैं, बढ़ावा देते हैं। बोलना चाह रहा बच्चों जो पश्चिमी देश, बोलना चाह रहा बच्चों जो पश्चिमी देश तथा जो अमेरिका हो गया, इन देशों को आतंकवाद से बहुत ज़्यादा डर लगता है कहीं पाकिस्तान के परमाणु हथियार अगर आतंकवाद को हाथ लग जाए। इन देशों ने अपनी अपनी स्वार्थ के लिए पाकिस्तान में सैनिक शासन प्रणाली को क्या करते हैं, बढ़ावा देते हैं। मतलब लोकतांत्रिक को ज़्यादा बढ़ावा नहीं देते, सैनिक शासन को क्या करते हैं, बढ़ावा देते हैं। कौन देते हैं बच्चों, तो जो पश्चिमी देश हो गया, जो अमेरिका हो गया। आगे लिखा, इन सभी बाधाओं को रुकावट के कारण बावजूद भी पाकिस्तान में लोकतंत्र का मजबूत पकड़ है। मतलब जनता अभी भी चाहती है कि पाकिस्तान में क्या बच्चों, लोकतांत्रिक सरकार बने। जनता व्यापक पैमाने पे लोकतंत्र को समर्थन में है। यहाँ के मानव अधिकार दल भी काफी सफल है। बोलना चाह रहा बच्चों इन्हीं कारणों से क्या करना है, पाकिस्तान में जो है वह लोकतांत्रिक सरकार ज़्यादा दिन तक नहीं रुक पाती है, सैनिक शासन ही क्या करती है, बार बार वहाँ चलती रहती है। तो चारों पॉइंट को क्या करना बच्चों आपको लिखना, क्योंकि ये क्वेश्चन पेपर के लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपको क्या करना, चारों पॉइंट को लिखकर चारों पॉइंट को क्या करना बारीकी से एक्सप्लेन किए बच्चों। अगर समझने में किसी प्रकार का डाउट हुआ तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें।
नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, भारत और पाकिस्तान के बीच जो संघर्ष है उसके बारे में पढ़ना है कि भारत और पाकिस्तान के बीच जो संघर्ष है इसके बारे में क्या करना है, इस क्वेश्चन में बताना है। तो पहला बच्चों कि भारत और पाकिस्तान में जो विवाद होता है कश्मीर समस्या, कश्मीर को लेकर जो विवाद होता है, तो पहला हम लोग पढ़ेंगे बच्चों कश्मीर समस्या। इस समस्या को लेकर भारत और पाकिस्तान के बीच कई बार लड़ाई हुआ। बोलना चाह रहा है बच्चों जम्मू कश्मीर को लेकर भारत और पाकिस्तान के बीच कई लड़ाई हुआ। आपको लड़ाई का ईयर याद करना 1947, 1948 तक हुआ था और दूसरा जो लड़ाई हुआ था 1965 में हुआ। ध्यान रखना बच्चों, पहला भारत और पाकिस्तान के बीच जो संघर्ष होता है किसको लेकर होता है, कश्मीर समस्या को लेकर होता है। इन समस्या को लेकर भारत और पाकिस्तान में कई कई बार लड़ाई हुआ। तो लड़ाई का ईयर याद करना बच्चों, कब कब युद्ध हुआ भारत और पाकिस्तान में, तो अभी तक चार युद्ध हो रखा है, 1947, 1948, 1965, 1971, 1999, चार युद्ध हुआ है बच्चों। चार युद्ध का डेट आपको याद नहीं रखना है, सिर्फ ईयर याद रखना कि भारत और पाकिस्तान के बीच अभी तक चार लड़ाई हो रखा है। पहला लड़ाई 1947 से 1940, ये मामला यूएनओ में चला गया था। दूसरा लड़ाई हुआ था बच्चों 1965, तीसरा जो युद्ध हुआ था बच्चों 1971 में, और चौथा जो लड़ाई हुआ था कारगिल युद्ध के नाम से जानते हैं उसको, विजय दिवस के रूप में भी हम लोग मनाते हैं बच्चों 1999 में। उसके आगे लिखा हुआ आज़ादी के तुरंत बाद भारत पाकिस्तान कश्मीर को लेकर क्या लड़ पड़े। बोलना चाह रहा जैसे आज़ाद हुआ भारत उसके बाद तुरंत ही कश्मीर को लेकर भारत और पाकिस्तान में क्या हो गया, लड़ाई हो गई। 1948 में युद्ध हुआ और कश्मीर क्या दो हिस्से हो गए बच्चों। कश्मीर के क्या हो गया, क्योंकि यह मामला यूएनओ में चला गया था, तो कश्मीर क्या हो गया बच्चों, दो हिस्सों में बन गया। एक हिस्सा का नाम बच्चों अधिकृत कश्मीर अर्थात पीओके। पीओके का फुल फॉर्म आपको ध्यान रखना है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड बाय कश्मीर, मतलब जो कश्मीर का जो हिस्सा है वह क्या कर रखा है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कर रखा है, इसीलिए इसका नाम बच्चों पीओके। पीओके का फुल फॉर्म को देखना पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, और हिंदी में बोलेंगे पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर। बच्चों 1947 से 48 में जो लड़ाई हुआ था वह यूएनओ में चला गया था, तो जो कश्मीर का कुछ हिस्सा किसको मिल गया, पाकिस्तान को मिल गया, जिसको हम लोग बोलते हैं बच्चों पीओके। पीओके का फुल फॉर्म है बच्चों पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर, और इंग्लिश में बोलेंगे पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। और दूसरा हिस्सा आपको ध्यान रखना बच्चों, वह क्या कहला, जम्मू कश्मीर प्रांत कहला। पहला हिस्सा जो कहला बच्चों पीओके कहला, जो पाकिस्तान के पास चला गया, जो भारत के पास है उसको बोला गया बच्चों जम्मू कश्मीर प्रांत। दोनों हिस्सों के बीच एक लाइन बनाया गया बच्चों, जिसको बोला गया एलओसी। एलओसी का नाम आपको ध्यान रखना, लाइन ऑफ कंट्रोल बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, लाइन ऑफ कंट्रोल। एक हिस्सा को क्या बोलते हैं बच्चों, पीओके बोलते हैं, उसके बीच एक लाइन है, उस लाइन को बोलते हैं एलओसी। और दूसरा वाला पार्ट है जो भारत में उसको बोलते हैं जम्मू कश्मीर का प्रांत, जो पाकिस्तान में बोलते हैं, जो पाकिस्तान का जो हिस्सा बच्चों जम्मू कश्मीर उसको बोलते हैं पीओके, जिसको बोलते हैं पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। और दोनों के बीच एक लाइन है, उस लाइन को बोला गया बच्चों एलओसी, जिसको बोलते हैं line of control. Next important question बच्चों, अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, बांग्लादेश के बारे में। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या पढ़ना बच्चों, बांग्लादेश के बारे में पढ़ना है। तो ध्यान से समझना बच्चों, 1947 में भारत की आज़ादी के समय देश के बंटवारा हो गया और देश दो टुकड़ों में हो गए। एक का नाम पड़ा बच्चों भारत, दूसरे का नाम पड़ा पाकिस्तान।
दूसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना, पाकिस्तान दो बनाए गए, एक का नाम बच्चा, एक का नाम पड़ा बच्चों पश्चिमी पाकिस्तान, दूसरे का नाम पड़ा पूर्वी पाकिस्तान। ध्यान से समझना बच्चों, पाकिस्तान दो बनाए गए, एक का नाम पड़ा पश्चिमी पाकिस्तान, दूसरे का नाम पड़ा पूर्वी पाकिस्तान। या पूर्वी पाकिस्तान 1971 के बाद बांग्लादेश बना। ध्यान रखना बच्चों, जो पूर्वी पाकिस्तान 1971 के बाद क्या बना, बांग्लादेश बना। 1947 से लेकर 1971 तक बांग्लादेश पाकिस्तान का क्या था, अंग था। अंग का मतलब पार्ट था। बोलना चाह रहा हूँ 1947 से 1971 तक जो बांग्लादेश था बच्चों वह पाकिस्तान का क्या था, अंग था। अंग का मतलब पार्ट था। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना, 1947 से 1971 तक पूर्वी पाकिस्तान के नाम से बांग्लादेश को जाना जाता था। बोलना चाह रहा हूँ 1947 से 1971 तक जो पूर्वी पाकिस्तान के नाम से क्या बांग्लादेश को जाना जाता था। जी राज के समय बंगाल और असम से विभाजित, मतलब बंगाल और असम से विभाजित हिस्सों से पूर्वी पाकिस्तान को बनाया गया था। जब बंटवारा हो रहा था बच्चों धर्म के बेसिस पे, हिंदू और मुसलमान के बेसिस पे, तो बंगाल और असम से विभाजित करके पूर्वी पाकिस्तान को क्या किया था, बनाया गया था। इस क्षेत्र के लोग पश्चिमी पाकिस्तान के दबदबे और उसके ऊपर उर्दू भाषा लादने के खिलाफ थे। बोलना चाह रहा बच्चों कि जो पश्चिमी पाकिस्तान था, जो पूर्वी पाकिस्तान के लोगों पे क्या उर्दू भाषा जबरदस्ती क्या करते थे, थोपते थे। नेक्स्ट पॉइंट ध्यान रखना, इस क्षेत्र के लोगों में बंगाली संस्कृत और भाषा के लिए दुर्व्यवहार के खिलाफ विरोध जताना शुरू कर रहे थे। बोलना चाह रहा कि वहाँ के जो लोग थे बच्चों, संस्कृत और तथा भाषा के लिए क्या कर रहे थे, दुर्व्यवहार के खिलाफ क्या कर रहे थे, विरोध कर रहे थे, क्योंकि जबरन क्या करते, उर्दू उसके ऊपर थोप रहे थे, जिसके कारण से जो पश्चिमी पाकिस्तान के जो लोग थे क्या कर रहे थे, विरोध कर रहे थे। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना, यहाँ की जनता राजनीतिक सत्ता में समुचित हिस्सेदारी की मांग कर रहे थे। जो राजनीतिक सत्ता में जो पूर्वी पाकिस्तान के लोग हिस्सेदारी के क्या कर रहे थे, मांग कर रहे थे। आगे लिखा हुआ, पश्चिमी पाकिस्तान के प्रभुत्व के खिलाफ जनसंघर्ष का नेतृत्व शेख मुजीबुर रहमान। ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहे बच्चों, पश्चिमी पाकिस्तान के एक नेता, उस नेता का नाम आपको ध्यान रखना शेख मुजीबुर रहमान। क्या नाम है, पूरा नाम आपको ध्यान रखना शेख मुजीबुर रहमान। नेक्स्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट बच्चों, यहाँ से एमसीक्यू क्वेश्चन हर साल आते हैं। 1970 के जो चुनाव में जिनका नाम आपको ध्यान रखना शेख मुजीबुर रहमान के नेतृत्व में आवामी लीग, उनकी पार्टी का नाम आपको ध्यान रखना शेख मुजीबुर रहमान के जो पार्टी का नाम है आवामी लीग, पूर्वी पाकिस्तान के सारी सीटें पे क्या कर ली थी, विजय कर ली थी। 1970 में बच्चों जब आम चुनाव हुआ था तो आम चुनाव में जो इनकी पार्टी का नाम आपको ध्यान रखना आवामी लीग, किनकी पार्टी बच्चों, शेख शेख मुजीबुर रहमान के जो पार्टी थी उन पार्टी का नाम क्या था, आवामी लीग। पूर्वी पाकिस्तान के जितने सारे सीट थे सारे सीटें पे क्या कर ली थी, विजय प्राप्त कर ली थी। कौन प्राप्त की थी बच्चों, शेख मुजीबुर रहमान।
आगे लिखा, अवामी लीग के संपूर्ण पाकिस्तान को क्या किया, प्रस्तावित संविधान सभा में बहुत ज़्यादा हासिल मिला, लेकिन सरकार पर पश्चिम पाकिस्तान के नेताओं का दबदबा था। बोलना चाह रहा सरकार पे किसका दबदबा था, पश्चिमी पाकिस्तान के जितने सारे जो नेता थे उनका क्या था, दबदबा था। सरकार ने इस सभा को इनकार कर दिया। बोलना चाह रहा कि इनकी जो सरकार बनी उनको मानने से क्या कर दिया, जो पश्चिमी पाकिस्तान के जो नेता वो मानने से क्या कर दिया, इनकार कर दिया। उसके बाद शेख मुजीबुर रहमान को क्या कर लिया, गिरफ्तार कर लिया। इनको बच्चों जब लोकतांत्रिक सरकार हुआ, जब आम चुनाव हुआ तो बहुमत से जब जीत गए तो जो पश्चिमी पाकिस्तान के जो नेता थे मानने से क्या कर दिया, इनकार कर लिया, इनको जबरन क्या कर लिया, गिरफ्तार कर लिया। किनको बच्चों, शेख मुजीबुर रहमान, जिनकी पार्टी अवामी लीग थी, इनकी बहुमत से जीत हुई, लेकिन जो पश्चिमी पाकिस्तान के जो नेता थे वो मानने से क्या कर दिया, इनकार कर दिया, जबरन इनको क्या कर लिया, गिरफ्तार कर लिया। और नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना, जनरल याह्या खान सैनिक शासन में पाकिस्तानी सेना ने पूर्वी पाकिस्तान की जनता के आंदोलन को चलने की क्या की कोशिश की। जब इनको जेल में डाला तो वहां की जनता क्या कर रही थी बच्चों, विरोध कर रही थी। किसके खिलाफ, शेख मुजीबुर रहमान, क्योंकि इनको जबरन क्या कर लिया था, गिरफ्तार कर लिया था। उस गिरफ्तार करने पे वहां के लोग क्या कर रहे थे, विद्रोह कर रहे थे। उस विद्रोह को कुचलने के लिए जनरल याह्या खान के सैनिक शासन में पाकिस्तानी सेना ने पूर्वी पाकिस्तान की जनता के आंदोलन को कुचलने की क्या की कोशिश की, जिसके कारण से हजारों लोग पाकिस्तानी सेना के हाथे क्या किए, मारे गए। जिसके कारण से हजारों लोग जो पश्चिमी पाकिस्तान के नेताओं के थ्रू, चाहे पश्चिमी पाकिस्तान के सैनिक के थ्रू क्या किए, मारे गए। और पूर्वी पाकिस्तान में बड़ी संख्या में लोग भारत पलायन कर गए, जिसके कारण से बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लगी। पश्चिमी पाकिस्तान के लोग पूर्वी पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा दिक्कत कर रहे थे, जिसके कारण से पूर्वी पाकिस्तान के बहुत सारे जनता भारत में क्या बच्चों, भारत के सामने शरणार्थियों को संभालने की समस्या आ गई। आगे लिखा, भारत की सरकार ने पूर्वी पाकिस्तान के लोगों को आज़ादी की मांग का समर्थन किया। जो भारत सरकार थी बच्चों, पूर्वी पाकिस्तान के लोगों को आज़ादी की मांग का क्या कर दिया, समर्थन कर दिया। उसके साथ वित्तीय और सैन्य सहायता पूर्वी पाकिस्तान को क्या किया, सहायता दी। किसने दिया तो बच्चों, भारत दिया। परिणाम स्वरूप 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच इसी की वजह से लड़ाई हुई, क्योंकि बच्चों भारत ने क्या कर दिया, सहायता दे दिया, जिसके कारण से पश्चिमी पाकिस्तान जिसको बोलते हैं पाकिस्तान, तो भारत और पाकिस्तान में इन्हीं कारण क्या हो गया, लड़ाई हो गया, जिसके कारण 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हो गया। और युद्ध के समाप्ति के बाद पूर्वी पाकिस्तान में पाकिस्तानी सेना का आत्मसमर्पण करना पड़ा और स्वतंत्र राष्ट्र बांग्लादेश के नाम से 1971 के बाद से हुआ। बॉक्स में बताना 1972 में भारत और पाकिस्तान के बीच क्या हुआ था, एक समझौता हुआ था। उस समझौता का नाम बताना है। उस समझौता में भारत के तरफ से कौन गए थे और पाकिस्तान के तरफ से कौन आई थी। 1972 में बच्चों भारत और जब 1971 में जब भारत और पाकिस्तान का जब लड़ाई हुआ था, जस्ट लड़ाई के एक साल बाद मतलब 1972 में भारत और पाकिस्तान के बीच एक समझौता हुआ था। उस समझौता का नाम बताना है और साथ साथ ये भी आपको बताना है कि उस समझौता में भारत के तरफ से कौन आई थी।
साथ साथ आपको ये भी बताना है कि उस समझौते में भारत के तरफ से कौन गई थी और पाकिस्तान के तरफ से कौन आई थी। भारत और पाकिस्तान के बीच कई समझौते हुए, समझौते के बारे में बच्चों पढ़ना है कि भारत और पाकिस्तान के बीच बहुत सारे समझौते हुए, उस समझौते के बारे में इस क्वेश्चन में क्या करना है, पढ़ना है। पहला जो समझौता हुआ बच्चों सिंधु जल संधि। ध्यान रखना बच्चों, पहला जो भारत और पाकिस्तान में जो समझौता हुआ वह समझौता का नाम आपको ध्यान रखना सिंधु जल संधि, जो कब हुआ था 1960 में। ध्यान रखना बच्चों, ईयर को ध्यान रखना 1960 में जो सिंधु जल संधि में विश्व बैंक की सहायता से, किसके सहायता से बच्चों, विश्व बैंक की सहायता से भारत और पाकिस्तान ने जल संधि पे हस्ताक्षर किए और यह संधि भारत और पाकिस्तान के बीच सैन्य संघर्ष के बावजूद आज भी क्या है, कायम है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना बच्चों, सिंधु जल जब संधि हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच 1960 में किसके हेल्प से बच्चों, तो विश्व बैंक के द्वारा, तो उसमें भारत के तरफ से कौन गए थे और पाकिस्तान के तरफ से कौन आए थे, आपको क्या करना है कमेंट बॉक्स में बताना है। सिंधु जल संधि कब हुआ था, 1960 में हुआ था। कब हुआ था बच्चों, 1960 में। तो पहला जो आपको ध्यान रखना, भारत और पाकिस्तान के बीच जो समझौता हुआ सिंधु जल संधि को लेकर हुआ, और कब हुआ था 1960 में विश्व बैंक के सहायता से भारत और पाकिस्तान के बीच जो जल संधि पे हस्ताक्षर हुआ, यह संधि आज भी क्या बच्चों कायम है। दूसरा आपको ध्यान रखना बच्चों ताशकंद समझौता। पहला समझौता पढ़े बच्चों सिंधु जल संधि, दूसरा समझौता पढ़े ताशकंद समझौता जो भारत और पाकिस्तान के बीच 10 जनवरी 1966 को हुआ था। ताशकंद समझौता हुआ था बच्चों भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ था 10 जनवरी 1966 को। ताशकंद बच्चों एक जगह है। समझौता था बच्चों वह एक शांति समझौता था। यह समझौते के अनुसार यह तय किया गया कि भारत और पाकिस्तान में अपने शक्ति का प्रयोग नहीं करेंगे। भारत और पाकिस्तान बच्चों अपने शक्ति का प्रयोग नहीं करेंगे, जो भी झगड़ा होगा वह शांतिपूर्ण ढंग से क्या करेंगे, उसको सुलझाएंगे। बोलना चाह रहा बच्चों ताशकंद समझौता जो हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच 10 जनवरी 1966 को, यह एक शांति समझौता था और यह समझौते के अनुसार यह तय किया कि भारत और पाकिस्तान अपने शक्ति का प्रयोग नहीं करेंगे, जो भी होगा, जो भी लड़ाई झगड़ा होगा बच्चों उसको शांतिपूर्वक ढंग से क्या करेंगे, सुलझाएंगे। अभी तक बच्चों दो समझौते पढ़ा दिए। पहले समझौते का नाम आपको ध्यान रखना सिंधु जल संधि, दूसरा समझौते का नाम आपको ध्यान रखना ताशकंद समझौता। तीसरा समझौता ध्यान रखना बच्चों शिमला समझौता। तीसरा समझौता का नाम आपको ध्यान रखना है शिमला समझौता, जो कब हुआ था, 3 जुलाई 1972 को हुआ था। शिमला समझौता कब हुआ था बच्चों, 3 जुलाई 1972 को हुआ था। भारत और पाकिस्तान के युद्ध के बाद शिमला में एक संधि पे हस्ताक्षर हुआ जिसे शिमला समझौता कहा गया। इसमें भारत के तरफ से कौन गई थी बच्चों, इंदिरा गांधी, और पाकिस्तान के तरफ से जो आई थी वो जुल्फिकार अली भुट्टो शामिल थे। तो आपको ध्यान रखना शिमला समझौता कब हुआ था, 3 जुलाई 1972 को भारत और पाकिस्तान जब युद्ध हुआ था बच्चों 1971 में जब युद्ध हुआ था भारत और पाकिस्तान किसको लेकर, बांग्लादेश को लेकर तो अब 1972 में एक समझौता हुआ था बच्चों, शिमला समझौता। शिमला समझौता एक जगह है बच्चों भारत में, शिमला, उसी के नाम पे क्या हुआ, शिमला समझौता। उस समझौते में आपको ध्यान रखना भारत के तरफ से कौन गई थी, इंदिरा गांधी, और पाकिस्तान के तरफ से जो आई थी उनका नाम था जुल्फिकार अली भुट्टो। तो आपको ध्यान रखना शिमला समझौता कब हुआ था और पाकिस्तान के तरफ से कौन आई थी और भारत के तरफ से कौन गए थे, अब कब हुआ था। बस इतना ही पॉइंट आपको अभी इस शिमला समझौता में याद रखना है। आपको बच्चों ध्यान रखना लाहौर दिल्ली बस सेवा। अब डायरेक्ट बच्चों दिल्ली से लाहौर क्या जाती है, बस जाती है। तो 1999 में भारत और पाकिस्तान के बीच लाहौर दिल्ली बस सेवा बहाल करने की सहमति मिली। बोलना चाह रहा बच्चों 1999 में भारत और पाकिस्तान के बीच डायरेक्ट बच्चों लाहौर से दिल्ली बस सेवा बहाल करने पे क्या मिली, सहमति मिली। डायरेक्ट बच्चों जो आपको बस मिलेगी वह मिलेगी लाहौर से दिल्ली या दिल्ली से लाहौर। आतंकवादी घटनाओं के बाद बहुत सारे बच्चों आतंकवादी जब घटनाएं हो तो भारत और पाकिस्तान के बीच जो चल रही बसें को क्या कर दिया, रोक लगा दिया। जब आतंकवादी घटना सामने आई उसके बाद क्या हुआ बच्चों, भारत और पाकिस्तान के बीच जो चल रही बसें को क्या कर दी, रोक लगा दी। लेकिन आज वह बस सेवा दोनों देशों के नागरिक के लिए क्या है, सहायक बन रही है कि जो इंडियन है वह क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट दिल्ली से लाहौर चले जाएंगे और लाहौर वाले डायरेक्ट क्या आ जाएंगे, दिल्ली आ जाएंगे। तो चार आपको समझौते ध्यान रखना बच्चों। पहले समझौते का नाम है सिंधु जल संधि, दूसरे का नाम आपको ध्यान रखना ताशकंद समझौता, तीसरे का नाम ध्यान रखना बच्चों शिमला समझौता, चौथे का आपको ध्यान रखना लाहौर दिल्ली बस सेवा। एक क्वेश्चन पेपर के पॉइंट अभी से बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, अगर समझने में किसी प्रकार का डाउट हुआ तो कमेंट में जरूर लिखें। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों क्वेश्चन नंबर नाइन, जिसमें लिखा हुआ बांग्लादेश, जिसको पहले बोलते बच्चों पूर्वी पाकिस्तान, वह पाकिस्तान से अलग होने के कारण को क्या करना इस क्वेश्चन में बताना कि जो बांग्लादेश था शुरुआती दौर में पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जानते थे, तो वह पश्चिमी पाकिस्तान से अलग क्यों हुआ उसके बारे में क्या करना इस क्वेश्चन में आपको बताना। तो पहला आपको ध्यान रखना बच्चों दबदबा। पहला जो था कि पश्चिमी जो पाकिस्तान था उनका क्या था, पूर्वी पाकिस्तान वाले पे दबदबा था। तो वही बोलना चाह रहा पूर्वी पाकिस्तान के जनता को पश्चिमी पाकिस्तान के दबदबे में रहना पड़ता था। वहाँ पे बच्चों क्या होता था, पाकिस्तान बेसिकली दो भागों में बटा था। एक का नाम है पूर्वी पाकिस्तान जो 1971 के बाद बांग्लादेश घोषित हुआ, और जो पश्चिमी पाकिस्तान है वो क्या था, अभी भी पाकिस्तान है। तो पश्चिमी पाकिस्तान के लोग पूर्वी पाकिस्तान पे क्या करते थे, दबदबा अपना कायम करते थे। दूसरा जो विवाद था बच्चों भाषा को लेकर, दूसरा जो विवाद था भाषा को लेकर पूर्वी पाकिस्तान पे जबरदस्ती उर्दू भाषा लागू की गई। बोलना चाह रहा बच्चों जो पश्चिमी पाकिस्तान वाले पूर्वी पाकिस्तान पे जबरदस्ती उर्दू भाषा क्या कर दी, लाद दी गई, जबकि वे लोग क्या करते थे, बंगाली भाषा जानने वाले थे। बल्कि बोलना चाह रहा है जो पूर्वी पाकिस्तान के जो लोग हैं वह बंगाली भाषा के जानकार थे, उर्दू भाषा के जानकारी नहीं थे, फिर भी उस पर ज़बरदस्ती क्या की, थोपी गई।
इसके साथ क्या हुआ बच्चों, अर्थात बांग्ला भाषा और संस्कृति के साथ दुर्व्यवहार होना शुरू कर दिया। जो बांग्ला भाषा है बच्चों उसके साथ क्या हुआ, संस्कृति साथ साथ उसके साथ क्या हुआ, दुर्व्यवहार पश्चिमी पाकिस्तान वाले स्टार्ट कर दिया। पाकिस्तान पे जबरदस्ती उर्दू भाषा लागू की गई। बोलना चाह रहा जो पश्चिमी पाकिस्तान वाले जो थे वह पूर्वी पाकिस्तान पे जबरदस्ती क्या कर दी बच्चों, उर्दू भाषा लाद दी गई, जबकि वे लोग क्या थे, बांग्ला भाषा के जानकारी वाले थे। बोलना चाह रहा बच्चों जो पूर्वी पाकिस्तान वाले थे उस पर जबरदस्ती क्या कर दी, उर्दू भाषा लाद दी गई, जबकि वे लोग क्या जानते थे, बंगाली को जानते थे। इसके साथ जो बांग्ला भाषा और संस्कृति के साथ क्या पश्चिमी पाकिस्तान वाले ने क्या कर दिया, दुर्व्यवहार स्टार्ट कर दिया। आपको ध्यान रखना बच्चों सत्ता में भागीदारी, तीसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना, सत्ता में भागीदारी, पूर्वी पाकिस्तान को सत्ता से दूर रखा गया और ज्यादातर हिस्सेदारी नहीं देना। बोलना चाह रहा बच्चों जो पूर्वी पाकिस्तान को सत्ता से दूर रखा और ज़्यादा हिस्सेदारी किसको दिया गया बच्चों, पश्चिमी पाकिस्तान को। पूर्वी पाकिस्तान को सत्ता में भागीदारी बहुत कम दिया। तो बोलते थे पूर्वी पाकिस्तान पाकिस्तान से अलग होने के कारण बच्चों तीन कारण बचा, पहला दबदबा, दूसरा भाषा और तीसरा सत्ता की भागीदारी। अगर बच्चों समझने में किसी प्रकार का डाउट हुआ तो कमेंट बॉक्स में उसे जरूर लिखें। अब हम लोग स्टार्ट करें बच्चों 1971 के बाद बांग्लादेश में कौन कौन सी घटनाएं हुई। जब 1971 के बाद जब बांग्लादेश जब घोषित हो गया बच्चों, पूर्वी पाक-, पाकिस्तान जब बांग्लादेश बन गया, उसके बाद वहां पे कौन कौन सी घटनाएं हुई उसके बारे में इस क्वेश्चन में पढ़ना है। जब बच्चों पूर्वी पाकिस्तान जब बांग्लादेश के नाम से घोषित हो गया उसके बाद क्या हुआ, आज़ादी पाकर बांग्लादेश अपने आप को क्या किया, लोकतांत्रिक और समाजवादी और साथ साथ क्या हुआ, धर्मनिरपेक्ष देश को क्या कर दिया, घोषित किया। पॉइंट बच्चों मुजीबुर रहमान 1975 में अपना पार्टी आवामी लीग को छोड़कर सारी पार्टी को क्या कर दिया, उसने समाप्त कर दिया। वो बोलना चाह रहा जो मुजीबुर रहमान था बच्चों वह आवामी लीग पार्टी को रहने दिया, बाकी जितने सारे पार्टी था उसको क्या कर दिया, समाप्त कर दिया और संविधान में क्या कर दिया, संशोधन कर दिया और संसदीय प्रणाली को समाप्त कर अध्यय प्रणाली को क्या कर दिया, समाप्त कर दिया और अध्यात्मक शासन प्रणाली वहां पे अपनाया। मतलब जो मुजीबुर रहमान बोलेंगे वहीं वहां पे होगा। तो आपको ध्यान रखना मुजीबुर रहमान 1975 में अपना पार्टी आवामी लीग को छोड़कर सारे पार्टी को क्या कर दिया, समाप्त कर दिया और संविधान में क्या कर दिया, संशोधन कर दिया। उसके बाद क्या हुआ बच्चों, मुजीबुर रहमान सेना के हाथों मारे गए। बोलना चाह रहा बच्चों उसके बाद जब ऐसा काम किए तो क्या हुआ, वहां के सेना उनको क्या कर दिया, मार दिया। किनको मार दिया, मुजीबुर रहमान को। 1979 में जियाउर रहमान की पार्टी बांग्लादेश में नेशनल पार्टी की जीत हुई। बोलना चाह रहा हूँ जियाउर रहमान अलग है, आपको ध्यान रखना मुजीबुर रहमान बिल्कुल अलग है। तो 1979 में जियाउर रहमान की पार्टी, उनका नाम, पार्टी का नाम आपको ध्यान रखना नेशनल पार्टी की वहां पे जीत हुई। बाद में इनकी भी क्या कर दी गई, हत्या कर दी गई। उसके बाद क्या हुआ बच्चों, जियाउर रहमान के हत्या के बाद वहां पे लेफ्टिनेंट जनरल एच एम इरशाद की अगुवाई में बांग्लादेश में सैनिक शासन लागू हुआ। बोलना चाह रहा है बच्चों, जब जियाउर रहमान की हत्या हो गई उसके बाद lieutenant general H M Ershad की अगुवाई में वहां पे क्या हो गया बच्चों, बांग्लादेश में सैनिक शासन क्या हो गया, लागू हुआ। लोग फिर से लोकतंत्र के समर्थन में आंदोलन करने लगे और इस आंदोलन में छात्र दल सबसे आगे रहे, जिसके कारण से इरशाद को राजनीतिक गतिविधि में छूट देने पड़ी। बोलना चाह रहा बच्चों, जब वहां पे क्या हुआ, छात्र आंदोलन शुरू कर दिए, तो जब इरशाद को क्या, जो वहां के लेफ्टिनेंट गवर्नर जिनका नाम था एच एम इरशाद को क्या करना पड़ा, लास्ट में राजनीतिक गतिविधि में क्या करना पड़ा, छूट करना पड़ा। उसके आगे लिखा हुआ एच एम इरशाद बाद में पाँच वर्ष के लिए क्या बने, राष्ट्रपति बने। एच एम इरशाद बच्चों बाद में क्या हुआ, पाँच वर्ष के लिए क्या बने, राष्ट्रपति बने। उन्नीस सौ नब्बे में बच्चों इरशाद को गद्दी छोड़ना पड़ा। नाइनटीन नाइन्टी वन में आम चुनाव हुआ और बाद में बांग्लादेश में क्या हुआ, लोकतंत्र लागू हुआ। बच्चों नाइनटीन नाइन्टी वन के बाद बांग्लादेश में क्या हो गया बच्चों, लोकतंत्र लागू हुआ। उसके पहले क्या रहा बच्चों, लोकतंत्र भी रहा, साथ साथ क्या रहा बच्चों, सैनिक शासन भी रहा। तो बांग्लादेश में बच्चों आपको इतने सारे पॉइंट बताया, कम से कम इसमें दस पॉइंट आपको लिख कर क्या करना है, याद करना है, क्योंकि ये क्वेश्चन लॉन्ग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर कोई भी पॉइंट को आपको समझने में दिक्कत हो रहा है तो आप क्या करें, कमेंट बॉक्स में उसे जरूर लिखें। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे बच्चों भारत और बांग्लादेश के बीच विवाद के कारण। भारत और बांग्लादेश के बीच बहुत सारे विवाद है, उस विवाद को इस क्वेश्चन में क्या करना है, बताना है। तो पहला विवाद है बच्चों, भारत तथा बांग्लादेश के बीच ब्रह्मपुत्र तथा गंगा जल की हिस्सेदारी को लेकर। बच्चों जो ब्रह्मपुत्र नदी है और गंगा जो नदी है उसमें जल को लेकर क्या है, भारत और बांग्लादेश के क्या है बीच विवाद है। दूसरा आपको ध्यान रखना, बांग्लादेश से अवैध अप्रवास से भारत सरकार बांग्लादेश से क्या है, नाराज है। बोलना चाह रहे बच्चों, बांग्लादेश के बहुत सारे जो क्या है अवैध अप्रवास यहाँ पे आकर बस गए, जिसके कारण से भारत सरकार क्या करते हैं, वहां से बांग्लादेश से क्या है, नाराज है। तीसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना, भारत विरोधी इस्लामी, भारत जो विरोधी जो इस्लामी जमात को बांग्लादेश क्या करते हैं, समर्थन करते हैं। वो जो भी बच्चों इस्लामी है जो भारत विरोधी है उसको क्या करते हैं, बांग्लादेश क्या कर देता है, सपोर्ट कर देता है, जिसके कारण से भारत और बांग्लादेश में विवाद है। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना, भारतीय सेना सेना को पूर्वोत्तर भारत में जाने के लिए बांग्लादेश रास्ता नहीं देते हैं। बोलना चाह रहा बच्चों, पूर्वोत्तर जो राज्य है तो भारत की जो सेना है वहां जाने से क्या कर देते हैं, रास्ता बांग्लादेश नहीं देती। सेना को पूर्वोत्तर राज्य भारत में जाने के लिए बांग्लादेश रास्ता नहीं देती है। बच्चों बोलना चाह रहा कि भारतीय सेना को अगर पूर्वोत्तर राज्य में जाना है तो बांग्लादेश क्या करती है, रास्ता नहीं देती है। आगे लिखा, बांग्लादेश से होकर भारत को म्यांमार तथा प्राकृतिक गैस को निर्यात करने नहीं दिया जाता। बांग्लादेश से होकर बोलना चाह रहा भारत को म्यांमार तक प्राकृतिक गैस को निर्यात नहीं करने दिया जाता। हमेशा से भारत पर यह आरोप लगाया है कि भारत नदी जल हिस्सेदारी के सवाल पर इलाके के दादा जैसे क्या करता है, बर्ताव करता है। से भारत पर यह आरोप लगाया है कि भारत नदी जल हिस्सेदारी के सवाल पर इलाके के दादा जैसे क्या करता, बर्ताव करता। ऐसा मानना बच्चों बांग्लादेश को कि बांग्लादेश वाले बोलते हैं कि हमारे देश से भारत पे यह आरोप लगा है कि भारत नदी जल हिस्सेदारी के सवाल पर इलाके के दादा जैसा क्या करता है, बर्ताव करता है। कौन बोलता बच्चों, ऐसा बात बोलता है कौन, बांग्लादेश। किसके ऊपर बच्चों, भारत के ऊपर। आगे लिखा हुआ है साथ ही व्यापार में बेईमानी। बोलना चाह रहा बच्चों साथ में जो भारत है क्या करता है, व्यापार में बेईमानी करता है। एक चटकाव में पर्वतीय क्षेत्र बच्चों, बांग्लादेश का कोई जगह है जिनका नाम है चटकाव। चटकाव में पर्वतीय क्षेत्र पर जब विद्रोह हुआ था, विद्रोह के समर्थन के आरोप में बांग्लादेश भारत पे लगाया। बोलना चाह रहा बच्चों कि साथ ही व्यापार में बेईमानी किया है, कौन किया है, तो भारत ने किया। चटकाव में पर्वतीय क्षेत्र पर विद्रोह के समर्थन देने के आरोप बांग्लादेश भारत पे लगा। बोलना चाह रहा बच्चों जो बांग्लादेश का एक जगह है जिसका नाम है पर्वतीय चटकाव पर्वतीय क्षेत्र, जिसमें क्या हुआ बच्चों, विद्रोह हुआ था, जिसमें क्या किया था, भारत समर्थन दिया था, जिसको लेकर क्या बोलता है बच्चों, बांग्लादेश भारत पे आरोप लगाता है। याद करना है कि भारत और बांग्लादेश के बीच विवाद का कारण, इतने सारे पॉइंट बताया, सारे पॉइंट को क्या करना आपको कॉपी में लिखना। कोई भी पॉइंट को समझने में अगर दिक्कत हो रहा तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे, और वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना चैनल को न भूलें। क्वेश्चन बच्चों, भारत और बांग्लादेश के अच्छे संबंध। अभी तो पढ़े थे बच्चों किस तरीके से विवाद है, अब हम लोग पढ़ेंगे अच्छे संबंध। तो पहला आपको ध्यान रखना, भारत द्वारा अपनाई गई लुक ईस्ट तथा 2014 में एक्ट ईस्ट की नीति पे बांग्लादेश भारत के साथ खड़ा है। बोलना चाह रहा भारत द्वारा अपनाई गई लुक ईस्ट, भारत ने लुक ईस्ट की नीति कब अपनाई थी बच्चों, तो ध्यान रखना 1991 में अपनाई थी, तथा 2014 में एक्ट ईस्ट नीति पे बांग्लादेश क्या के भारत के साथ खड़ा हुआ था। उसके बाद 2015 में दोनों देशों ने अपने बीच के कुछ जोन का आदान प्रदान किया। बच्चों बांग्लादेश और भारत क्या हुआ, कुछ ऐसे जो जोन थे वह आपस में क्या किया, एक दूसरे से एक्सचेंज किया। एक्सचेंज का मतलब होता है आदान प्रदान किया। दोनों देशों के बीच व्यापार बहुत तेजी से बढ़ रहा है। भारत और बांग्लादेश के बीच बच्चों जो व्यापार बहुत तेजी से बढ़ रहा है। और आपदा प्रबंधन, कोई भी अगर दिक्कत होती है पर्यावरण के मामले पर दोनों देशों का सहयोग है। बोलना चाह रहा बच्चों आपदा प्रबंधन, कोई अगर प्रॉब्लम होती है और पर्यावरण के मामले पर दोनों देश सहयोग कर रहे हैं। मतलब बोलना चाह रहा कि भारत और बांग्लादेश कोई भी आपदा प्रबंधन होता, कोई भी प्रॉब्लम होती है तथा पर्यावरण के मामलों को लेकर दोनों देश क्या है, एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। सपोर्ट मतलब सहयोग करते हैं। क्वेश्चन बच्चों, क्वेश्चन नंबर थर्टीन जिसमें लिखा हुआ नेपाल में किस प्रकार लोकतंत्र बहाल हुआ, या और करके आ सकता नेपाल में किस प्रकार राजतंत्र से लोकतंत्र बहाल हुआ था। तो ध्यान से समझना बच्चों, जो नेपाल है अतीत में एक हिंदू राज है। ध्यान रखना बच्चों, नेपाल जो है अतीत में क्या एक हिंदू राज था और आधुनिक काल में कई वर्षों तक संवैधानिक राजतंत्र वहां पे रहा। बोलना चाह रहा बच्चों, नेपाल जो है अतीत में क्या एक हिंदू राज था और आधुनिक काल में कई वर्षों तक संवैधानिक वहां पे क्या रहा, राजतंत्र रहा। मतलब राजा का वहां पे क्या रहा बच्चों, शासन रहा। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान समझना है, राजनीतिक दलों और आम जनता द्वारा उत्तरदायी शासन की मांग के बावजूद राजा ने सेना की सहायता से शासन पे पूरा नियंत्रण स्थापित किया। जब भी बच्चों कोई प्रजा अगर आवाज उठा, कोई भी प्रजा बच्चों अगर आवाज उठाती है लोकतंत्र को लेकर, तो जो राजा की जो सेना है वो आवाज को क्या कर देते थे, दबा देते थे। तो वही बोलना चाह रहा है, राजनीतिक दल और आम जनता द्वारा उत्तरदायी शासन की मांग के बावजूद राजा ने सेना की सहायता से शासन पे क्या किया, पूरा नियंत्रण किया। नेक्स्ट पॉइंट ध्यान रखना, एक मजबूत लोकतंत्र समर्थन आंदोलन के कारण 1990 में राजा ने लोकतांत्रिक संविधान की जो मांग थी वह क्या कर ली, स्वीकार कर ली। स्टार्टिंग बच्चों लोकतांत्रिक की क्या की थी, मांग हुई थी, लेकिन जो राजा के जो सेना थे क्या कर दिए, उसको दबा दिया। बट 1990 में क्या हुआ बच्चों, एक मजबूत लोकतंत्र के समर्थन के आंदोलन के कारण 1990 में राजा ने लोकतांत्रिक संविधान की मांग को क्या कर लिया, वहां के जो राजा थे वह क्या कर लिया, स्वीकार कर लिया। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना, लोकतांत्रिक सरकार के समक्ष बहुत सारे समस्या आई। जो लोकतांत्रिक जब सरकार वहां पे बनी थी तो बहुत ज्यादा वहां पे क्या आ गई थी, समस्या आ गई थी। नेक्स्ट पॉइंट ध्यान रखना, 1990 के दशक में कई भागों में माओवादी अपना प्रभाव जमाने में सफल रहा। 1990 के दशक में देश के कई भागों में माओवादी अपना प्रभाव जमाने में क्या रहा, सफल रहा और सेना से माओवादी का खुला क्या होने लगा, संघर्ष होने लगा। माओवादी का बच्चों खुला क्या होने लगा, संघर्ष होने लगा। कुछ समय तक राजा की सेना लोकतंत्र समर्थक और माओवादियों के बीच त्रिकोणीय संघर्ष जारी रहा। बोलना चाह रहा बच्चों, कुछ समय तक क्या हुआ, जो राजा की जो सेना था, जो लोकतंत्र जो समर्थन था, जो माओवादी के बीच क्या हुआ, त्रिकोणीय संघर्ष होने लगा। तीनों में क्या होने लगा बच्चों, त्रिकोणीय संघर्ष होने लगा। उसके बाद क्या हुआ बच्चों, 2002 में, 2002 में राजा ने संसद को क्या कर दिया, भंग करके सरकार को क्या कर दिया, गिरा दिया। और इसके तरह से जो थोड़ा बहुत लोकतंत्र था वो भी क्या हो गया, खत्म हो गया। 2006 में देशव्यापी लोकतंत्र समर्थन क्या हुआ, वहां पे प्रदर्शन हुआ और इसके परिणाम स्वरूप राजा ज्ञानेंद्र ने संसद को क्या कर दिया, बहाल कर दिया। उसके बाद जो वहाँ के जो माओवादी जो समूह था वह सशस्त्र संघर्ष की राह को क्या कर दिया, छोड़ दिया। जो सशस्त्र का यूज करते थे बच्चों उसको क्या कर दिया, माओवादी यहाँ पे छोड़ दिया।
उसका 2008 में नेपाल में राजतंत्र क्या हो गया, खत्म हो गया। 2008 में क्या हुआ बच्चों, राजतंत्र वहां पे क्या हो गया, खत्म हो गया, वहां पे लोकतांत्रिक गणराज्य बना। 2008 में क्या हुआ बच्चों, नेपाल में जो था वह राजतंत्र खत्म हो गया, लोकतांत्रिक गणराज्य बना। उसके बाद 2015 में नेपाल में नया संविधान बना। उसके बाद 2015 के बाद बच्चों कंटिन्यूअस वहां पे क्या रहा, तो लोकतंत्र कायम रहा। 2015 से पहले बच्चों वहां पे राजतंत्र था, साथ साथ क्या था, कुछ समय के लिए लोकतंत्र था। लेकिन 2015 के बाद बच्चों वहां पे क्या हुआ, कंटिन्यू मतलब लगातार क्या हो रहा बच्चों, वहां पे लोकतंत्र रहा। तो आपको कमेंट बॉक्स में एक आंसर बताना बच्चों, नेपाल ने संविधान में कितने बार संशोधन किया? जो नेपाल है बच्चों अपने संविधान में कितने बार क्या किया, संशोधन किया। नंबर 14, भारत और नेपाल के बीच संबंध के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। पार्ट नंबर थ्री का जो पहला क्वेश्चन बच्चों कि भारत और नेपाल के बीच जो संबंध है उस संबंध के बारे में इस क्वेश्चन में क्या करना है, बताना है। तो ध्यान से समझना बच्चों, भारत और नेपाल के बीच एक संधि हुई है जिसके आधार पे दोनों देशों के नागरिक, बोलना चाह रहा भारत और नेपाल के बीच बच्चों एक संधि हुई है जिसके आधार पे दोनों देश का जो नागरिक है एक दूसरे देश में बिना पासपोर्ट तथा वीजा के क्या कर सकते हैं, आ जा सकते हैं। मतलब नेपाल वाले जो है भारत में बिना वीजा और पासपोर्ट का आ सकता है, भारतीय जो नागरिक है बिना वीजा और पासपोर्ट का कहाँ जा सकते हैं, नेपाल जा सकते हैं। इसीलिए यहाँ बोलना चाह रहा भारत और नेपाल के बीच बच्चों एक संधि हुई है जिसके आधार पर दोनों देश का जो नागरिक है एक दूसरे देश में बिना पासपोर्ट और वीजा के क्या कर सकते हैं, आ जा सकते हैं। दूसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना, भारत तथा नेपाल के बीच कई विभेदों के बावजूद भी संबंध बहुत अच्छे हैं। बोलना चाह रहा भारत और नेपाल के बीच बहुत सारे बातों के लेकर क्या बच्चों मतभेद है, जिसके बावजूद भी भारत और नेपाल के बीच क्या है, संबंध अच्छे हैं। जैसे कि हो गया बच्चों बिजली उत्पादन, जल प्रबंधन, ग्रिड, व्यापार के मसले दोनों मिलजुल कर क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। मतलब इतने सारे जो है बच्चों दोनों मिलकर क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। भारत और नेपाल जैसे बिजली उत्पादन में हो गया, व्यापार के मसले दोनों मिलजुल कर क्या कर रहे हैं, काम कर रहा है। नेक्स्ट पॉइंट बच्चों, चीन के साथ नेपाल की दोस्ती है। ध्यान रखना बच्चों, चीन के साथ क्या नेपाल की दोस्ती है, इसको लेकर भारत कई बार क्या करते हैं, आपत्ति जताते हैं, क्योंकि भारत और चाइना के बीच बच्चों विवाद है, लेकिन चीन और नेपाल के बीच क्या है, दोस्ती है, जिसके कारण से बच्चों भारत कई बार नेपाल को क्या करते हैं, आपत्ति जताते हैं। किसको लेकर, क्योंकि चीन और नेपाल की क्या है, दोस्ती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, क्वेश्चन पेपर में बार बार रिपीट होता है, श्रीलंका के जातीय संघर्ष के बारे में क्या करना है इस क्वेश्चन में बताना। क्वेश्चन नंबर 15 बच्चों, पेपर के पॉइंट अभी से बहुत इंपॉर्टेंट है कि श्रीलंका के जातीय संघर्ष के बारे में क्या करना है इस क्वेश्चन में बताना है।
तो ध्यान से समझना बच्चों, श्रीलंका में बहुसंख्यक सिंहली है, मतलब श्रीलंका में जो अधिकतर है क्या बच्चों सिंहली समुदाय के, अल्पसंख्यक क्या वहाँ पे तमिल है। तो ध्यान रखना श्रीलंका में जो बहुसंख्यक है मतलब बहु संख्या का मतलब बहुत ज़्यादा संख्या किसका, सिंहली समुदाय का, कम संख्या बच्चों किसका, तमिल समुदाय का, जिसके कारण से वहाँ पर जातीय संघर्ष होता है। श्रीलंका में बच्चों बहुसंख्या का मतलब बहुत संख्या में सिंहली समुदाय के है, अल्पसंख्या का मतलब जिसकी संख्या का तमिल समुदाय, इन दोनों में क्या बच्चों संघर्ष चलते रहता है। श्रीलंका के बहुसंख्यक समुदाय सिंहली लोग भारत से आकर बसे हुए तमिल के खिलाफ क्या करते, आवाज उठाते, बोलते हैं जो वहाँ के श्रीलंका के जो बहुसंख्यक जो सिंहली है बच्चों वह क्या करते हैं, बोलते हैं कि जो तमिल है वो भारत से आकर क्या कर रहे हैं, श्रीलंका में आकर बसे हुए हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान समझना, सिंहली राष्ट्रवादियों का मानना है कि श्रीलंका में तमिल के साथ कोई भी रियायत नहीं बरती जानी चाहिए। बोलना चाह रहा है जो सिंहली राष्ट्रवादी का मानना है कि जो भी भारतीय जो तमिल जो जाकर श्रीलंका में जो बस गए उसको किसी भी प्रकार का सरकारी रियायत नहीं मिलनी चाहिए, मतलब सरकारी कोई भी सुविधा जो तमिल जो भारत से आकर बसे हुए उसको किसी भी प्रकार का सुख सुविधा वहाँ पे नहीं मिलना चाहिए। कौन बोलते बच्चों, सिंहली समुदाय के लोग बोलते हैं, किसको लेकर, तमिल को लेकर। नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों, तमिलों के प्रति अपेक्षा बुरे व्यवहार और उग्र तमिल राष्ट्रवादी आवाज बुलंद हुई। बोलना चाह रहा बच्चों जब वहां पे इस तरीके से बर्ताव कर रहे थे तो वहां पे क्या कर जो तमिल लोग है वह क्या करने लगे, विरोध करने लगे। तो वहीं बोलना चाह रहा तमिलों के प्रति बच्चों वहां पे बुरे व्यवहार करने लगे कौन, सिंहली समुदाय के। पॉइंट बच्चों, तमिलों के प्रति बुरे व्यवहार और उग्र तमिल राष्ट्रवादी का आवाज बुलंद हो गई। वहाँ के जो सिंहली समुदाय के जो लोग हैं वह तमिल के साथ बुरे व्यवहार करने लगे, जिसके कारण से वहाँ पे क्या हो गए बच्चों, वो लोग तमिल लोग क्या करने लगे, आवाज उठाने लगे। 1983 के बाद ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहे बच्चों, ये पेपर में बहुत बार रिपीट हो रखा है कि थ्री के बाद उग्र तमिल संगठन जिसका नाम आपको ध्यान रखना बच्चों liberation tiger of Tamil Eelam, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं बच्चों लीटे, इंग्लिश में भी वही बात बोलेंगे, liberation tiger of Tamil Eelam. कब हुआ था बच्चों, 1983 के बाद liberation tiger of Tamil Eelam, जिसको शॉर्ट में बोलेंगे लीटे, श्रीलंकाई सेना के साथ संघर्ष स्टार्ट हो गया। बोलना चाह रहा बच्चों जो तमिल के जो एक संगठन बच्चों उग्र संगठन जिसका नाम है लीटे, जिसको बोलते हैं liberation tiger of Tamil Eelam, तो श्रीलंकाई जो सेना के साथ इसका क्या होगा बच्चों, संघर्ष स्टार्ट हो गया। एक तरफ थे बच्चों श्रीलंका के सेना, दूसरे तरफ क्या थे बच्चों जो उग्र तमिल संगठन जिसको बोल रहे हैं लीटे, दोनों में क्या स्टार्ट हो गया बच्चों, संघर्ष स्टार्ट हो गया। और इसने तमिल के लिए एक अलग देश की मांग कर दी। 83 के बाद उग्र तमिल संगठन जिसका नाम आपको ध्यान रखना liberation tiger of Tamil Eelam, short में बोलते बच्चों लीटे, इंग्लिश में भी बोलेंगे liberation tiger of Tamil Eelam. तो यहाँ पे ध्यान रखना बच्चों 1983 के बाद एक उग्र तमिल संगठन बना जिसका नाम आपको ध्यान रखना लीटे। लीटे का बार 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 बच्चों हमेशा फुल फॉर्म आता है, तो फुल फॉर्म आपको ध्यान से रखना है liberation tiger of Tamil Eelam.
श्रीलंकाई सेना के साथ बच्चों संघर्ष स्टार्ट हुआ। किसका? लीटे का। ध्यान से समझना बच्चों, जो श्रीलंकाई सेना था और जो तमिल के जो उग्र संगठन जिसका नाम आपको ध्यान रखना लीटे, इन दोनों के बीच क्या हो गया बच्चों? संघर्ष स्टार्ट हो गया। और इसने तमिल के लिए बच्चों एक क्या कर दिया, अलग देश के मांग कर दी। जो लीटे वाले थे बच्चों, लीटे एक उग्र तमिल का उग्र संगठन था, उसने क्या कर दिया, एक अलग देश का क्या कर दी, मांग कर दी। उसके बाद क्या हुआ, श्रीलंका के उत्तर पूर्वी हिस्से पर लीटे का क्या होगा, नियंत्रण हो गया। नियंत्रण का मतलब होता है कंट्रोल हो गया। जो श्रीलंका के उत्तर पूर्व वाला जो हिस्सा है उस पर किसका कंट्रोल हो गया बच्चों, लीटे का। लीटे का था तो आपको ध्यान रखना, लीटे का था तमिल का एक उग्र का था संगठन था। कहाँ पे बच्चों, तो आपको ध्यान रखना श्रीलंका में। 1987 में भारत सरकार ने श्रीलंकाई सरकार से समझौते की। ध्यान रखना बच्चों, 1987 में भारत सरकार ने श्रीलंकाई सरकार के साथ क्या की, समझौते की और तमिल के रक्षा के लिए भारतीय सेना भेजी गई, जो लीटे के साथ क्या गया, संघर्ष में फंस गया। बोलना चाह रहा बच्चों, 1987 में भारत सरकार ने श्रीलंकाई सरकार के साथ क्या की, समझौता की और तमिल के रक्षा के लिए भारतीय सेना क्या कर दी, भारत सरकार के द्वारा श्रीलंका भेजी गई और लीटे के साथ ही क्या हो गया, भारतीय सेना का संघर्ष वहां पे स्टार्ट हो गया। 1989 में भारत ने अपनी शांति सेना लक्ष्य प्राप्त किए बिना वापस क्या कर ली, बुला ली। जो भारतीय सेना बच्चों 1987 में गई थी, 1989 में वह क्या कर ली, वापस बुला ली, क्योंकि श्रीलंकाई इसे अपने देश के अंदरूनी मामले में दखल अंदाजी समझ रही थी। जो श्रीलंकाई जो सरकार थी वह समझ क्या रही थी कि देश के अंदरूनी मामले में भारतीय सरकार क्या कर रही है, दखल अंदाजी कर रही है, जिसके कारण से भारतीय सरकार ने भारतीय सरकार ने 1989 में अपनी शांति सेना को क्या कर ली, वापस बुला ली। और लास्ट में 2009 में क्या हुआ, लीटे क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। में जो लीटे को क्या कर दिया, समाप्त कर दिया। जैसे वहां पे बच्चों लीटे का अगर पूछेगा संस्थापक कौन थे, तो ध्यान रखना प्रभाकरण थे। पेपर में बच्चों पूछता है कि जो लीटे जो उग्र तमिल संगठन है उसके संस्थापक कौन है, तो उनका नाम आपको ध्यान रखना प्रभाकरण उनका नाम है। 2009 में क्या होगा बच्चों, लीटे को समाप्त कर दिया गया। क्वेश्चन बच्चों, श्रीलंका में जातीय संघर्ष के बावजूद आर्थिक और अन्य क्षेत्रों में उन्नति, उन्नति का मतलब प्रोग्रेस है, उसको क्या करना, स्पष्ट करना है। तो ध्यान से समझना बच्चों, श्रीलंका में बहुसंख्यक सिंहली समुदाय, श्रीलंका में बच्चों बहुसंख्यक में क्या है, सिंहली समुदाय है, अल्पसंख्यक में क्या है, तमिल समुदाय है। उसके बीच क्या होता है बच्चों, जातीय संघर्ष होता है। किसके बीच, तो बहुसंख्यक जो सिंहली समुदाय है जिसकी संख्या कम है तमिल, इसके बीच में क्या होता है, जातीय संघर्ष होता है। लेकिन इसके बावजूद भी वहां की आर्थिक तथा अन्य क्षेत्रों में क्या हुई, उन्नति। उन्नति का मतलब प्रोग्रेस हुआ। पहला आपको ध्यान रखना, जनसंख्या के वृद्धि पे श्रीलंका ने सफलतापूर्वक क्या किया, नियंत्रण किया। जो जनसंख्या के वृद्धि में जो श्रीलंकाई जो सरकार है सफलतापूर्वक क्या किया, नियंत्रण किया है। दूसरा आपको पॉइंट ध्यान से समझना, दक्षिण एशिया में अपनी अर्थव्यवस्था का सबसे पहले उदारीकरण, एशिया में अपनी अर्थव्यवस्था का सबसे पहले उदारीकरण श्रीलंका द्वारा किया गया। उदारीकरण का मतलब होता है बच्चों लिबरल होना। जैसे कि अगर एक देश दूसरे देश के साथ अगर व्यापार करता उसमें क्या करना, जो भी नियम कानून उसको क्या कर देना, लिबरल कर देना। लिबरल का मतलब बहुत आसान कर देना। तीसरा आपको पॉइंट ध्यान रखना, श्रीलंकाई का सकल घरेलू उत्पाद दक्षिण एशिया में सबसे ज्यादा। ध्यान रखना बच्चों, श्रीलंका का जो सकल घरेलू उत्पाद जिसको बोलते हैं जीडीपी दक्षिण एशिया में सबसे ज़्यादा। बच्चों ध्यान से समझना है किसके अकॉर्डिंग, आपको ध्यान रखना जनसंख्या और साथ साथ क्या क्षेत्रफल के दृष्टि से यहाँ देखा जा रहा है। संघर्ष के बावजूद श्रीलंका में लोकतांत्रिक राज्य व्यवस्था कायम है। बच्चों संघर्ष के बावजूद श्रीलंका में किस तरीके का सरकार है, लोकतांत्रिक राज्य व्यवस्था वहां पे क्या है, कायम है। तो चार पॉइंट को बताया बच्चों, चारों पॉइंट को क्या करना आपको बारीकी से याद करना, क्योंकि ये क्वेश्चन पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, जो लीटे है जिसको बोलते हैं liberation tiger of Tamil Eelam, इसके बारे में क्या करना है, बताना। तो लीटे क्या बच्चों, तमिल राष्ट्रवादी संगठन है। जो लीटे है बच्चों तमिल का क्या है, एक राष्ट्रवादी संगठन है। कहाँ पे, तो आपको ध्यान रखना श्रीलंका में है। यह दुनिया का एक मशहूर आतंकवादी और उग्रवादी संगठन है जो श्रीलंका के उत्तर और उत्तर पूर्व क्षेत्रों में दो दशकों से अधिक समय तक सक्रिय। सक्रिय का मतलब इसके बारे में सुनने को मिलता था। तो ध्यान रखना लीटे क्या था बच्चों, लीटे एक तमिल राष्ट्रवादी संगठन है। यह दुनिया का एक मशहूर आतंकवादी उग्रवादी संगठन है जो श्रीलंका के उत्तरी और उत्तरी पूर्व क्षेत्रों में दो दशक से अधिक समय तक क्या रहा, सक्रिय रहा। मई 1976 में, ध्यान रखना बच्चों, मई 1976 में वेलु पिल्लई प्रभाकरन द्वारा इसकी स्थापना की गई। लीटे आपसे पूछता लीटे का स्थापना कब हुआ, तो ध्यान रखना मई 1976 में हुआ था। किसके द्वारा हुआ, तो इसका आंसर आपको ध्यान रखना वेलु पिल्लई प्रभाकरन द्वारा लीटे का क्या हुआ, स्थापना हुआ। लीटे का फुल फॉर्म बताए थे बच्चों, liberation tiger of Tamil Eelam. इसकी स्थापना कब हुआ था, तो आपको ध्यान रखना मई 1976 में वेलु पिल्लई प्रभाकरन के द्वारा लीटे का क्या हुआ, स्थापना हुआ। तो लीटे के बारे में बच्चों अगर आता है तो इतने सारे पॉइंट क्या करना आपको लीटे के बारे में बताना है। भारत और पाकिस्तान के बीच बच्चों आज तक चार युद्ध हुए हैं। भारत और पाकिस्तान के बीच कितने बार युद्ध हुआ है, तो बच्चों चार बार हुआ। पहला युद्ध हुआ था आपको ध्यान रखना है 1947 से 48, किसको लेकर बच्चों, कश्मीर मुद्दा को लेकर। जो युद्ध हुआ बच्चों आपको ध्यान रखना 1947 से 48 तक किसको लेकर हुआ था, तो कश्मीर मुद्दा को लेकर। यह मुद्दा कहाँ चला गया था बच्चों, यूएनओ में चला गया था, जिसके कारण से कुछ हिस्सा कश्मीर वाला हिस्सा कहाँ चला गया, वह चला गया पाकिस्तान में, जिसको बोलते हैं बच्चों पीओके। ध्यान से समझना है, 1947 किसको लेकर लड़ाई हुआ था बच्चों, कश्मीर मुद्दा। यह मुद्दा कहाँ चला गया था, यूएनओ में, जिसके कारण से कश्मीर का कुछ हिस्सा कहाँ चला गया हुआ, पाकिस्तान में, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं पीओके का फुल फॉर्म आपको ध्यान रखना है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड बाय कश्मीर। दूसरा युद्ध हुआ था बच्चों, पाकिस्तानी क्या किए थे, आक्रमण कर दिए थे, जिसके कारण से हुआ था। इसमें एक समझौता हुआ था बच्चों। दूसरा युद्ध 1965 हो गया, यहाँ पे आपको डेट चेंज करना पड़ेगा, 1966 के जगह पे क्या लिखना पड़ेगा बच्चों, 1965। 1966 में बच्चों ताशकंद समझौता हुआ था, जिसमें लाल बहादुर शास्त्री की क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी।
यहाँ पे दूसरा विश्व युद्ध में आपको लिख रहा है बच्चों 1965, बाई मिस्टेक से 66 लिखा हुआ है, यहाँ पे आप लोग क्या करेंगे 1965 करेंगे। किसको लेकर लड़ाई हुआ था? पाकिस्तानी आक्रमण कर दिए थे जिसके कारण से लड़ाई हुआ था। और 1966 में बच्चों एक ताशकंद समझौता हुआ था जिसमें भारत के तरफ से कौन गए थे, तो आपको ध्यान रखना भारत के तरफ से लाल बहादुर शास्त्री गए थे, जिसके कारण लाल बहादुर शास्त्री गए थे और उधर से जो आए थे बच्चों पाकिस्तान के तरफ से अयूब खान, और ताशकंद समझौता में ही लाल बहादुर शास्त्री की क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। तीसरा जो युद्ध हुआ था बच्चों बांग्लादेश संकट को लेकर, तीसरा युद्ध जो भारत और पाकिस्तान में हुआ है वह किसको लेकर हुआ, तो बांग्लादेश संकट का समय हुआ। आपको कमेंट बॉक्स में बताना बच्चों, जब 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच जब लड़ाई हुआ था उस समय भारत का प्रधानमंत्री कौन थी। चौथा जो युद्ध हुआ बच्चों 1999 में, जिसको कारगिल युद्ध बोलते हैं, और आपको कारगिल युद्ध के समय भी बच्चों भारत का प्रधानमंत्री का नाम आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। श्रीलंका के बीच संबंध में क्या करना है पूछा हुआ है, इसका आंसर को क्या करना है आपको बारीकी से समझना है। भारत सरकार ने श्रीलंका के मुक्त व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए। बोलना चाह रहा बच्चों जो भारत सरकार है जो श्रीलंका के साथ मुक्त व्यापार पे क्या किए, समझौते पे हस्ताक्षर किए। साथ ही श्रीलंका में सुनामी से मची तबाही से निपटने के लिए भारत सरकार ने काफ़ी मदद की है। बोलना चाह रहा बच्चों भारत सरकार ने श्रीलंका के मुक्त व्यापार, मुक्त व्यापार का मतलब होता है कि भारत श्रीलंका के साथ व्यापार करेगा तो टैक्स जो होगा वो बहुत कम होगा या न के बराबर होगा। और साथ साथ बोला श्रीलंका में सुनामी से बची तबाही के निपटने के लिए भारतीय सरकार ने काफ़ी मदद श्रीलंका को की है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन बच्चों, अब हम लोग पढ़ेंगे भूटान के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे बच्चों? दक्षिण एशिया का जो देश है बच्चों भूटान, उस भूटान के बारे में पढ़ेंगे। तो भूटान को बारीकी समझना है, यह दक्षिण एशिया के सबसे छोटे देशों में से एक है। दक्षिण एशिया के जितने सारे जो देश है उसमें से सबसे जो छोटा जो देश है वह कौन सा है बच्चों? भूटान है। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना भूटान के बारे में। भूटान में 2008 में संवैधानिक राजतंत्र लागू हुआ। भूटान में बच्चों 2008 में संवैधानिक राजतंत्र लागू हुआ। आपको क्वेश्चन है उसका आंसर आपको क्या करना है कमेंट बॉक्स में बताना है कि भूटान का जो करेंसी है उसका नाम क्या है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, भारत तथा भूटान के बीच संबंध के बारे में क्या करना बताना है। भारत और जो भूटान है उसके बीच में किस तरह का संबंध है इसके बारे में क्या करना बच्चों इस क्वेश्चन में आपको बताना है। आंसर को बारीकी समझना। भारत भूटान के साथ पिन बिजली, पिन बिजली का मतलब पानी से जो बिजली बनती है उसके बारे में बोलना चाह रहा। भारत और भूटान के साथ बच्चों पिन बिजली, पिन बिजली का मतलब बताए पानी से बनने वाली क्या बिजली। भारत भूटान के उत्पादन में मदद करने के लिए हमेशा खड़ा रहता। खड़ा का मतलब प्रोडक्शन, कोई भी बच्चों भूटान में जो प्रोडक्शन होता है उसमें हेल्प करने के लिए भारत हमेशा क्या रहता, तैयार रहता है। भूटान के विकास कार्यों में भारत का ही सबसे ज़्यादा क्या है योगदान है। बोलना चाह रहा बच्चों भूटान का जो विकास हो रहा है उस विकास में भारत का सबसे ज़्यादा क्या है योगदान है।
उसका नेक्स्ट जो देश हम लोग पढ़ना बच्चों मालदीव के बारे में। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन बच्चों दक्षिण एशिया के देश में अब हम लोग पढ़ेंगे मालदीव। पॉइंट आपको ध्यान रखना बच्चों, मालदीव में 1968 तक सल्तनत का शासन था। ध्यान समझना बच्चों, मालदीव में 1968 तक किसका शासन था? तो सल्तनत का शासन था। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना, 1968 में मालदीव में गणतंत्र बन गया। 1968 में बच्चों मालदीव क्या हो गया? गणतंत्र बन गया तथा शासन में क्या हो गया? आध्यात्मिक शासन प्रणाली वहां पे क्या हो गया? लागू हो गई। बोलना चाह रहा बच्चों, पहला मालदीव में 1968 में क्या था? सल्तनत का शासन था। उसके बाद 1968 में मालदीव क्या हो गया? गणतंत्र बन गया और साथ ही क्या हुआ? शासन आध्यात्मिक प्रणाली वहां पे क्या किया? अपनाया गया। नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों, 2005 में मालदीव संसद बहुदलीय प्रणाली के पक्ष में एक मत क्या हुआ? वहां पे मतदान हुआ। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहे बच्चों, 2005 में मालदीव संसद बहुदलीय प्रणाली के पक्ष में क्या हुआ? एकमत मतदान वहां पे हुआ। और 2018 में बच्चों एमडीपी पार्टी, पार्टी का नाम आपको ध्यान रखना, 2018 में एमडीपी पार्टी, एमडीपी का फुल फॉर्म आपको ध्यान रखना है माल मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी। पेपर में अगर पूछता बच्चों कि जो एमडीपी जो पार्टी है मालदीव में, उस पार्टी का फुल फॉर्म आपको बताना, तो ध्यान रखना है मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी ने यहाँ पे क्या किया? जीत हासिल किया। कब बच्चों? 2018 में। 2018 में मालदीव में बच्चों कौन सी पार्टी की जीत हुई? तो ध्यान रखना है वह हुई थी एमडीपी पार्टी की। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन बच्चों, भारत तथा मालदीव के बीच संबंध के बारे में बताना कि भारत और मालदीव के बीच जो संबंध है इसके बारे में क्या करना है, इस क्वेश्चन में आपको बताना है। 1988 में श्रीलंका से कुछ आए तमिल सैनिक ने क्या किया? मालदीव पे आक्रमण कर दिया। बोलना चाह रहा हूँ 1988 में श्रीलंकाई जो तमिल थे वह क्या कर दिया? मालदीव पे आक्रमण कर दिए। उसके बाद क्या हुआ बच्चों? भारतीय वायुसेना और नौसेना तुरंत क्या की? कार्रवाई कर दी। तभी से दोनों के बीच क्या हुआ? गहरे तथा अच्छे संबंध है। बोलना चाह रहा हूँ 1988 में श्रीलंकाई जो तमिल है, जो भी इंडिया का जो तमिल है बच्चों, जो श्रीलंका में जो बसे हुए वह क्या कर दिया? मालदीव पे आक्रमण कर दिए। तो भारतीय जो वायुसेना और जो नौसेना तुरंत क्या कर दी? कार्रवाई कर दी। उसी समय से भारत और मालदीव के बीच काफ़ी अच्छे संबंध है। दूसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना, भारत ने मालदीव के पर्यटन और मत्स्य उद्योग तथा आर्थिक विकास में काफ़ी मदद की है। भारतीय जो सरकार है बच्चों, मालदीव के पर्यटन जो स्थल होते हैं और मत्स्य उद्योग तथा आर्थिक विकास में काफ़ी भारतीय सरकार मालदीव को क्या किया? हेल्प किया है। जो कभी-कभी भारत को लगता है उनके छोटे-छोटे पड़ोसी उनका क्या करते हैं? फायदा उठाते हैं। और आगे लिखा हुआ, कभी-कभी इन छोटे-छोटे भारत के पड़ोसी देश यह सोचते हैं कि भारत हम पे एहसान कर यह अपनी क्या करती है, पिध लघु न बना ले। पिध लघु का मतलब बच्चों गुलाम न बना ले, लेकिन भारत सबका क्या करता है, सब भारत सबका साथ सबका विकास चाहता बिना किसी लाभ प्राप्त करने के उद्देश्य के साथ। बोलना भी भारत को लगता है उनके छोटे छोटे पड़ोसी राज्य क्या करते हैं, फायदा उठाते हैं, लेकिन ये तो भारत बोलते हैं, लेकिन उनके जो छोटे छोटे जो पड़ोसी जो राज्य है वह क्या बोलते हैं, भारत पड़ोसी देश यह सोचता है भारत जो हम पे एहसान करे कभी गुलाम न बना, लेकिन भारत सरकार सबका साथ चाहती है, सबका विकास चाहती है बिना किसी लाभ प्राप्त करने के उद्देश्य से। बच्चों दक्षेश और इंग्लिश में बोलेंगे सार्क। तो सार्क का पहले फुल फॉर्म आपको ध्यान रखना बच्चों, सार्क का जो फुल फॉर्म होता है South Asian Association for Regional Cooperation. ध्यान रखना बहुत सारे बच्चे क्या पढ़ते हैं इसको को कोऑपरेशन पढ़ते हैं, जो कि गलत है। यहाँ पे आपको बारीकी से समझना बच्चों, जो सार्क का जो फुल फॉर्म होता है South Asian Association for Regional Cooperation. Dakshesh जो है बच्चों दक्षिण एशिया के आठ देशों का आर्थिक और राजनीतिक संगठन है। ध्यान रखना बच्चों, जो सार्क है दक्षिण एशिया के आठ देशों का आर्थिक और राजनीतिक क्या है संगठन है। ये शुरुआती बच्चों 8 दिसंबर 1985 में भारत, पाकिस्तान, कोमा बांग्लादेश, कोमा श्रीलंका, नेपाल, मालदीव और भूटान द्वारा मिलकर इसकी क्या हुई थी, स्थापना हुई थी। ध्यान से समझना बच्चों, इसकी शुरुआती 8 दिसंबर 1985 में हुई थी, जिसमें भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, मालदीव, भूटान द्वारा मिलकर इसकी क्या हुई थी, स्थापना हुई थी। और सार्क का जो बच्चों मुख्यालय वह कहाँ पे, काठमांडू नेपाल में पड़ता है। ध्यान रखना बच्चों, सार्क का अगर पूछता है हेड क्वार्टर, हेड क्वार्टर को बोलते हैं मुख्यालय, वह कहाँ पे है, तो काठमांडू नेपाल में है। 2005 में ढाका में आयोजित तेरहवें शिखर सम्मेलन में अफगानिस्तान आठवें सार्क सदस्य के रूप में मान्यता इसकी दी गई। बोलना चाह रहा हूँ बच्चों, 2005 में जो ढाका में आयोजित तेरहवें शिखर सम्मेलन में अफगानिस्तान, बच्चों यहाँ पर अफगानिस्तान आपको लिखना पड़ेगा, बाय मिस्टेक से कुछ लिखा गया, अफगानिस्तान यहाँ पर लिखेंगे, आठवें सार्क सदस्य के रूप में इसको क्या मिली थी, मान्यता मिली थी। चौदहवें शिखर सम्मेलन 2007 में दिल्ली में हुई थी। सार्क का बच्चों चौदहवां जो शिखर सम्मेलन हुआ था वह कहाँ पे हुआ था, तो ध्यान समझना बच्चों दिल्ली में हुआ था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, दक्षेश का उद्देश्य क्या है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, जो दक्षेश है उसका उद्देश्य क्या है, उद्देश्य को बारीकी से आपको समझना है। इसका मुख्य उद्देश्य मुख्य उद्देश्य है बच्चों अपने बीच के सभी सदस्यों एक दूसरे का आर्थिक विकास में सहायता तथा सहयोग क्या करे, प्रदान करे। दूसरा आपको ध्यान समझना है, दक्षिण एशिया के लोगों को जनता के कारण जीवन स्तर में सुधार हो रहा है। बच्चों दक्षिण एशिया के जो लोग हैं उसमें जनता में क्या हो रहा है बच्चों, जीवन स्तर में सुधार हो रहा है। पॉइंट आपको समझना, दक्षिण एशिया के लोगों को क्या हो रहा है बच्चों, जीवन स्तर में क्या हो रहा है, सुधार हो रहा है। तीसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना है, क्षेत्र के आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक विकास में तेजी लाना सभी का क्या है, मकसद है। बोलना चाह रहा हूँ बच्चों, जो दक्षेश है मतलब जो सार्क है उसका क्या है, आर्थिक कोमा सामाजिक कोमा सांस्कृतिक विकास में तेजी लाना।
नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों, दक्षिण एशिया के देशों की सामाजिक आत्मनिर्भरता की वृद्धि करना। बोलना चाह रहा बच्चों, जो दक्षिण एशिया के देशों के सामाजिक आत्मनिर्भरता में वृद्धि लाना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों, साफ्टा। तो पहले पढ़ेंगे बच्चों साफ्टा का फुल फॉर्म। तो ध्यान रखना, साफ्टा का जो फुल फॉर्म होता है हिंदी में दक्षिणी एशियाई मुक्त व्यापार क्षेत्र, हिंदी में बोलेंगे बच्चों South Asian free trade area, South Asian free trade area. 2004 में दक्षेस के सदस्य देशों ने साफ्टा पर हस्ताक्षर किया और 1 जनवरी 2006 से क्या हो गया बच्चों, प्रभावी। प्रभावी का मतलब लागू हो गया। बोलना चाह रहा हूँ 2004 में जो दक्षेस के जो सदस्य ने साफ्टा पे क्या किया, हस्ताक्षर किया, फिर 1 जनवरी 2006 को क्या हो गया, प्रभावी हो गया। इसमें दक्षिण एशिया के मुक्त व्यापार क्षेत्र बनाने की क्या थी, संकल्प ली। जितने सारे बच्चों जो दक्षिण के जो देश है वो अपने आप में क्या किया, मुक्त व्यापार क्षेत्र बनाने की संकल्प ली। नेक्स्ट पॉइंट बच्चों, भारत के कुछ विशेषज्ञ का मानना है कि भारत को सहायता की आवश्यकता बड़े स्तर पे नहीं है, क्योंकि भारत बच्चों भूटान के साथ, नेपाल के साथ और श्रीलंका के साथ पहले ही द्विपक्षीय व्यापार पे क्या कर रखा है, समझौता कर चुका है। चीन तथा अमेरिका दक्षिण एशिया की राजनीति पे बड़ा प्रभाव डालता है। बोलना चाह रहा हूँ जो चीन है दक्षिण एशिया के राजनीतिक पे बड़ा प्रभाव डालता है। चीन की राजनीतिक साझेदारी पाकिस्तान के साथ है, जो भारत के लिए क्या करती है, समस्या खड़ा कर देती है। बोलना चाह रहा हूँ चीन का जो राजनीतिक साझेदारी पाकिस्तान के साथ है, जो भारत के लिए क्या करती है, समस्या खड़ा कर देती है। नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों, शीत युद्ध के बाद अमेरिका, भारत तथा पाकिस्तान दोनों के साथ अच्छा संबंध बनाया। बोलना चाह रहा हूँ शीत युद्ध के बाद अमेरिका जो है भारत तथा पाकिस्तान दोनों के साथ क्या किया है, संबंध अच्छे बनाए हैं। इसी के साथ बच्चों चैप्टर नंबर थ्री के जितने सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक थे, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को इस वीडियो में डिस्कस कर दिए बच्चों। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूले। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे। आप लोग का कमेंट ही बच्चों हम लोग को मोटिवेट करता वीडियो बनाने के लिए। साथ साथ दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। Thank you.